बिजेपी नेतरी सोनाली फुगाट की मौत मामले की जांच को लेकर हर्याना के सीम मनोहरलाल खटर ने बड़ा बयान दिया उन्होंने कहा कि अगर गोवा पुलिस की जांच से परिवार संतुष्ट नहीं है तो फुगाट देथ केस की जांच सीबियाई करेगी खटर ने कहा कि हमने लिखित में सीबियाई जांच की मांग की है लेकिन उनका कहना है कि पहले गोवा को जांच पुरी कर लेने दीजिए अगर फुगाट फैमली इस्टे संतुष्ट नहीं होती तो जांच सीबियाई को सौप दी जाएगी बता दे कि सीएम खटर का ये बियान रविवार को हिसार में हुई सरफ जातियाई खाप महापंचायत के बाद आया महापंचायत ने इस मामले में 23 स्टमबर तक सीबियाई की जांच की सिफारिश करने का अल्टी मेटम दिया है हिसार की जाट दरमशाला में महापंचायत का आयोजन किया गया था सौनाली फुगाट की बेटी यशुधारा और प्रिवार की अन्यस दस्यों ने भी बैठक में हिस्सा लिया महापंचायत में निर्ने हुआ था कि अगर सरकार मामले की सीबेई से जांच कराने में विफल रहती है तो 24 सितंबर को ऐसी ही एक और बैठक अयोजित की जाएगी जिसमें पूरे हर्याना और अन्यराज्यों के खाप प्रतिमीदी 24 सितंबर को बैठक में हिस्सा लेकर कड़ा निर्ने लेंगे महापंचायत में 15 दस्य कमेटी का गठन किया गया इसमें सोनाली के प्रिवार के 5 दस्य भी शामिल है गोरतलब है कि सोनाली फुगाट की अगस्त के अंत में गोवा पहुचने के कुछ घंटों बाद मोत हो गई थी संदिक्द परिस्थितियों में हुई मोत की जाँच की जा रही है गोवा पुलिस ने हत्या के संबंद में अब तक अरोपी सुधीर सांगवन एक अन्या सहयोगी सुखविंदर सिंग और तीन अन्या को गिरफतार किया है साथ ही गोवा पुलिस हिसार रोतक और गुरुग्रम समेथ हर्याना में भी छानबिन कर चुकी है फगाट के परिवार के सदस्य मामले में सीबिय जांच की मांग पर अड़े हुए हैं और कह रहे हैं कि वो गोवा पुलिस की जांच से ऐसंतुष्ट है ब्यूरो रिपोर्ट हर्याना डेली